इंडियन नेशनल कॉंग्रस के अध्यक्ष जी है, राजय सबा में लीडर अफ ती आपोसिशन है और वरिष्ट है बुजूर के सीनियर है, मलिकार जुन जी कडगे जी ऐसे बयान देना कॉंग्रस की मानसिक्ता को दिखाता है, दर्शाता है, प्रदान मंत्री जी को आज पू डुजूरत के आर्थिक विवस्ता को, कोविड के बावजूद भी और रश्या, उक्रेन वार के बावजूद भी दुनिया में ही सबसे फास्ट ग्रोइंग एकॉनमी के स्तर पर भारत को ले आए, और दुनिया में पांच्वी स्तान पर बड़ा economy के स्तर पर ले आए ऐसे एक नेता जिनको बारत में जन्ता दोसो हजार चौदा में और दुबारा दो हजार उन्नीस में अच्छा majority के साथ सरकार बनाने के लिए ले आए उनके खिलाफ ऐसे बाशाग बोलना भहुती खंडनी है मैं फुर्जोर खंडन करता हूं और मैं मानती हूं जब एक तरफ राहूल गांदी जी प्यार के दुकान कोलने के लिए बारत जोडो यात्रा कर रहे हैं उनी के अपने पार्टी के प्रसेडेंट भारत देश के लोकप्रिय प्रदान मंत्री जी को ऐसे शब्दों में वर्नन करना बहुती खंडनी है आइफ आई तिंक इट्स रियली वर्य बैड मोदी जी बीजेपी के लिए प्रदान मंत्री देश का अपनान किया है तो आप पूसते है कि मलिकार जुन कर देश का लोक के लिए शमादेश के लोक के सामने मलिकार जुन जी कड़ गे माफी मांगना चाहिए और मेडम उसको लोकों तो भई हो गए कि आँ हाँ वो तो नै नै आल्रेडी करनाटका में सरकार बस्वराजी बुम्माई के सरकार यडियूरपा जी के गाइडन्स में जो सरकार चल रही है वो उसके लिए जनता खूब सम मरतन देने के लिए सबी मीटिंग में दिकाई दे रहा है कॉंग्रेस पार्टी जितने भी कर्च करें उनके रॉंगली अर्णड पैसा को जनता उनको सुनने वाले नहीं है यह उनको समझ में आ गया है यसी लिए बोकला हट में आज ऐसे बयान बाजी कर रहे हैं जिससे लो में कॉंग्रेस का हार तैग हो गया है आज